नमस्कार। पढाई के लिए घर छोड़ रहे हो, अपना करियर बनाने के लिए आप घर छोड़कर दूसरे शहर जा रहे हो, तो उससे पहले इन चार बातों पर सोच विचार कर लेना, गहन मंथन कर लेना, फिर ही घर छोड़ना, बाकी मत छोड़ना। इन चार बातों पर अच्छी तरह से विचार विमर्श कर लेना। आप अपने आप से, अपने मां बाप से सबसे अच्छी तरह से विचार विमर्श करके फिर घर छोड़ना पढाई के लिए, बाकी घर मत छोड़ना। आप बिना सोचे समझे आप पढाई के लिए बाहर चले गए और क्या पता आप तो अपना करियर बनाने के लिए बाहर गए हो, क्या पता आपका करियर आप चौपट करके वापस आओ। ऐसा कभी मत करना। आपके माँ बाप आपके लिए रात दिन एक करते हैं, पैसे देकर आपको पढाई करवाते हैं, आपका करियर अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप क्या करते हो? अपने माँ बाप की उम्मीदों पर पानी फेर देते हो। ऐसा मत करना। अगर आप हायर एजुकेशन के लिए घर छोड़कर बाहर जा रहे हो, पढाई कर रहे हो, किसी मेट्रो सिटीज में जा रहे हो, किसी बहुत बड़ी सिटीज में पढाई करने आप जा रहे हो, तो सबसे पहले इन चार बातों पर गहन मंथन कर लेना, सोच विचार कर लेना, तभी आप घर छोड़ना, बाकी मत छोड़ना आप। It will be worst for you. अगर आपने सोच विचार नहीं किया तो यह आपके लिए सबसे खराब डिसीजन साबित हो सकता है। वो चार बातें क्या हैं ये देखिए आप। सबसे पहले तो होम सिकनेस। आप घर छोड़कर बाहर जा रहे हो तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि मैं अपना परिवार, मैं अपना रिलेशन, मैं अपने यार दोस्त सब छोड़ के जा रहा हूँ। आप नई जगह, नई माहौल में जाओगे तो वहाँ आपको चिड़चिड़ापन, वहाँ आपको तनाव, वहाँ आपको बेचैनी महसूस हो, हो सकती है थोड़े दिनों के लिए। उस माहौल में ढलना आपके लिए मुश्किल साबित हो सकता है, लेकिन आपको अपने आप को प्रिपेयर करना होगा, आपको अपने आप को मजबूत करना होगा और इस होम सिकनेस से बाहर निकलना होगा कि यार मैं इस घर को छोड़कर बाहर जाऊंगा पढाई करने, मुझे अलग वातावरण में रहना होगा, मुझे अलग माहौल मिलेगा, मुझे घर की याद आएगी, मुझे अपने परिवार की याद आएगी, मुझे अपने रिश्तेदारों की याद आएगी, मुझे अपने दोस्तों के साथ याद आएगी। लेकिन इन सबको आपको इग्नोर करना होगा, आपको आगे बढ़ना होगा, आपको अपने करियर पर फोकस करना होगा। अगर आप इन सब बातों पर अगर आपने लगाव रखा, मोह रखा, तो आपकी पढाई बेकार हो जाएगी। आपका मन तो घर पर रहेगा, आपका मन तो यार दोस्तों के बीच में रहेगा, तो आप पढाई कैसे करोगे?
You should control your emotions. आपको अपने इमोशंस कंट्रोल करने होंगे, तभी आप सही तरीके से अपने करियर पर फोकस कर पाओ। अदर अदरवाइज आप तो डिस्टर्ब हो जाओगे, आपका करियर डिस्टर्ब हो जाएगा, आपकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगी। बुरी संगत से दूर रहना। आप घर छोड़कर बाहर मेट्रो सिटीज में आए हैं, वहां पे नए दोस्त बनेंगे, नए रिश्ते बनेंगे, लेकिन आप सोच समझकर रिश्ते बनाना, सोच समझकर दोस्त बनाना। अगर आप बुरी संगत, बैड हैबिट लग गई आपकी, आप बुरी संगत में पड़ गए तो आपका करियर चौपट हो जाएगा। आपके माँ बाप तो घर पर इस आस में बैठे होंगे कि मेरा बेटा वहां पढ़ाई कर रहा है मेट्रो सिटीज में, वहां अच्छी पढ़ाई कर रहा है और अच्छा करियर बनाएगा। लेकिन आप, आप वहां क्या करते हो? अगर आप वहां बुरी संगत में पड़ गए ना तो आपका करियर जीरो हो जाएगा और आप लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे और फिर वापस खाली हाथ आपको घर जाना पड़ेगा। और जब आप खाली हाथ घर जाओगे तो अपने माँ बाप को मुंह कैसे दिखाओगे? इसलिए जब घर से बाहर पढ़ाई करने आ रहे हो तो बुरी संगत से हमेशा दूर रहना। और जब भी बुरी संगत में पड़ो तो अपने माँ बाप के बारे में सोचना, अपने परिवार के बारे में सोचना कि वो कितनी कठिनाई से आपको पैसे देकर पढ़ाने भेजा है आपको बाहर। तो बुरी संगत में कभी मत पड़ना, इससे हमेशा दूर रहना। लक्ष्य से मत भटकना। आप जब घर से पढ़ाई करने के लिए आते हो, माँ बाप और आप सब डिस्कस करते हो घर पे, आप एक लक्ष्य बनाकर घर से आते हो। वो लक्ष्य, आप बाहर आए हो, बाहर पढ़ाई कर रहे हो, बाहर किसी सिटीज में रहते हो, वो लक्ष्य चौबीस घंटे आपके दिमाग में रहना चाहिए। लक्ष्य से कभी मत भटकना। अगर आप घर से कोई लक्ष्य लेके आए हो, आप कुछ बनने का, और यहां आकर आ गए, आप अपना लक्ष्य भटक गए, आप यहाँ मौज मस्ती इंजॉय ऐशो आराम कर रहे हैं, तो फिर आप क्या करोगे? पढ़ने के समय में आप ऐशो आराम मौज मस्ती और जीवन को आनंद से जी रहे हो, तो फिर समझ लेना कि आपका लक्ष्य आपकी लाइफ में आपको कभी नहीं पा सकता है। आपका लक्ष्य जीरो हो जाएगा, आप जीरो हो जाएंगे और आपको लाइफ में कुछ नहीं मिल पाएगा। इसलिए जो लक्ष्य लेकर आप घर से आए हो, लक्ष्य कभी मत भटकना। पहले ही सोच विचार कर, कर लेना कि मैं घर से निकल रहा हूं तो मुझे लक्ष्य पाना है, किसी भी कंडीशन में, एनी सिचुएशन, किसी भी परिस्थिति में मुझे लक्ष्य पाना है, तो वो लक्ष्य आपको पाना हो। इस बात पर भी घर पर सोच विचार करके बाहर आना कि खाना रहना आपको कैसा होगा, घर पर आप कैसा खाना खाते हो, कुछ भी अच्छा नहीं बना तो आप मम्मी को डांट देते हो, सबको डांट, आज मुझे अच्छा नहीं बना, आज ये मैं खाना नहीं खाऊं। लेकिन बाहर आपको जैसा खाना मिले वैसा खाना खाना होगा, जैसा रहने को मिले वो रहना होगा, क्योंकि आपको अपना करियर सेट करना है। यह आपका घर नहीं है जो आप जैसा चाहोगे वैसा खाने को मिल जाएगा, जैसा चाहोगे वैसा रहने को मिल जाएगा। यह आपका घर नहीं है।
आपको बाहर आपको सेट करना होगा अपने आप को, जैसा मिले वैसा रहना होगा, जैसा मिले वैसा खाना होगा। तो ये चार बातों पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लेना, तभी आप घर से बाहर निकलना पढ़ाई के लिए, वरना मत निकलना। ये चार बातें अगर आप फेस नहीं कर सकते हो तो कभी घर से मत निकलना। आप घर से निकल जाओगे बिना इन चार बातों को डिस्कस किए, आपका रिजल्ट जीरो होगा, आपका करियर जीरो होगा। आप वापस घर पे आओगे, अपने मम्मी पापा को क्या मुंह दिखाओगे। इसलिए जब भी घर छोड़ो ना पढ़ाई के लिए, तो इन चार बातों पर अच्छी तरह से डिस्कस कर लेना, तभी आप पढ़ाई के लिए घर छोड़ना।